जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे 27 जुलाई 2021 के तुला राशि फल के बारे में। तुला राशि के लोगों के लिए 27 जुलाई का दिन कैसा रहेगा, इस दिन ग्रहों की स्थिति क्या होगी, क्या तिथि होगी, क्या नक्षत्र होंगे और उनका प्रभाव आपकी दिनचर्या पर किस तरह से होने वाला है। ये दिन किस वजह से बेहद खास है, कुछ दुर्लभ संयोग इस दिन बन रहे हैं, जानेंगे सब कुछ विस्तार से। बस वीडियो को अंत तक देखें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय-समय पर सभी जानकारियाँ मिलती रहेंगी। तो 27 जुलाई की बात कर रहे हैं और ये सावन के महीने का पहला मंगलवार है। सावन के महीने में जो मंगलवार का दिन होता है उस दिन मंगला गौरी का व्रत किया जाता है, जो बहुत ही उत्तम फल प्रदान करने वाला होता है। लेकिन इस दिन का जो शुभ संयोग है वो ये बना है कि इस दिन चतुर्थी तिथि है। अब चतुर्थी तिथि जो होती है ये भगवान श्री गणेश जी को समर्पित होती है और ये जो चतुर्थी है इसको अंगारकी चतुर्थी का नाम दिया जाता है। तो अब माँ पार्वती के लिए की पूजा होगी इस मंगला गौरी व्रत के दिन, लेकिन साथ में उनके पुत्र भगवान श्री गणेश की भी पूजा होगी, उनका व्रत किया जाएगा। ये एक बड़ा दुर्लभ संयोग है कि दो दो तिथियां एक साथ इतनी अच्छी निर्मित हुई हैं। शतभिषा नक्षत्र रहेगा इस दिन, शोभन नाम का योग बनेगा। साथ में इस दिन गजकेसरी योग भी है सुबह तक। चंद्रमा की स्थिति कुंभ राशि में है, सूर्य कर्क राशि में है और इस दिन का अभिजीत मुहूर्त है दोपहर 12 बजे से बारह बजकर पचपन मिनट तक। तो इस तरह की ये कुछ तिथियां हैं जो कि निर्मित हुई हैं। तो अब इन तिथियों का जो प्रभाव है, इन योगों का जो प्रभाव है वो तुला राशि के लोगों पर कैसा होने वाला है, चलिए पहले राशिफल के बारे में जानेंगे, उसके बाद जानेंगे कि इस दिन आप किन किन चीज़ों के लिए उपाय कर सकते हैं। अगर आप युवक हैं, युवती हैं, अविवाहित हैं, प्रेम विवाह करना चाहते हैं, तब ये दिन आपके लिए बहुत अनुकूल है। आज के राशिफल की यदि बात की जाए तो आज पारिवारिक यात्राएं हो सकती हैं। परिवार के साथ अगर आप कहीं यात्रा करते हैं तो वो आनंद से भरी रहेंगी। अपने परिवार के साथ कुछ अच्छे वक्त बिताने का, अच्छा समय बिताने का ये आपके लिए अच्छा मौका होगा। पारिवारिक आय में भी सुधार होता हुआ दिखाई दे रहा है। बच्चे भी शैक्षणिक मोर्चे पर काफ़ी अच्छा प्रदर्शन करेंगे। आज के दिन आपके परिवार से जुड़ी हुई कुछ सुखद घटनाएं होंगी जो आपके लिए एक यादगार समय बन जाएंगी। माता की तरफ से कुछ लाभ की प्राप्ति का योग बना हुआ है। अगर माता की संपत्ति संबंधित कुछ आपका कानूनी विवाद चल रहा था तो वहाँ आपके लिए कोई खुशखबरी हो सकती है, मामला आपके पक्ष में आ सकता है। तो माता की तरफ से लाभ की अच्छी उम्मीदें आज बनी हुई हैं। आप अगर एक व्यापारी हैं, आप व्यापार करते हैं तो व्यापार आपका अच्छा रहेगा।
आय आपकी ठीक ठाक रहेगी। इस दौरान किसी नए व्यक्ति से मिलने का योग है। ये व्यक्ति कामकाज के सिलसिले में आपसे मिल सकता है और उनकी सलाह मशवरा आपकी काफ़ी काम आ सकते हैं। आज के दिन जो संयोग है, जो योग अच्छे बने हुए हैं, उनका प्रभाव आपकी दिनचर्या पर ज़रूर होगा। अपने इसी सौभाग्य योग के कारण आप शाम तक अपने हर काम को पूरा कर पाएंगे। बस आप कोशिश करें अपने दिमाग को इधर उधर ना भटकने दें, ताकि आपका जो दिमाग है वो अपने काम से ना हटे और अपने काम पर आप पूरी तरह से केंद्रित रहें। आप भविष्य को लेकर ज़्यादा सोच विचार भी कर सकते हैं। और अगर आपने कोई निवेश के लिए कोई योजना बनाई है या आप किसी योजना में निवेश करना चाहते हैं तो वहाँ आपको सोच समझ कर निर्णय लेना होगा। सोच समझ कर अगर आप निर्णय लेते हैं तो वह आपके लिए अधिक फलदायी रहने वाला है। व्यवसाय करने वाले लोगों के लिए आज का दिन काफ़ी अनुकूल रहेगा। आज आपको कुछ नए लोगों से मुलाकात होगी, कुछ अच्छी डील आपके लिए मिल सकती है। तो आप अगर आप किसी से मिलते हैं, किसी से आपका संपर्क होता है, तो आप उनसे कांटेक्ट लेना या ईमेल के ज़रिए आप एक दूसरे से संपर्क में रहें, इसका ध्यान रखें। आप आपके विचारों में स्पष्टता रहेगी। कुछ गंभीर मुद्दों पर भी आप स्पष्टता से बातचीत कर पाएंगे। घर परिवार को लेकर अगर कोई समस्या चल रही थी तो उस समस्या का समाधान निकाल पाएंगे। अब आपको साफ दिखने लगेगा क्या सही है और क्या गलत है, और इसी तरह से आपको अपने हर काम में सफलता भी मिलेगी, हर परेशानी से आप छुटकारा पा सकते हैं। इस दिन गजकेसरी योग भी है जो कि सुबह तक ही रहेगा। इस योग में आप धन के लिए, धन प्राप्त करने के लिए या फिर आपका कहीं पैसा फंसा है तो उसे प्राप्त करने के लिए अगर आप प्रयास करते हैं तो ये आपके प्रयास ज़रूर सफल होंगे, आपकी की गई कोशिशें बेहद लाभदायक रहेंगी। प्रेम संबंध और वैवाहिक जीवन, पारिवारिक जीवन, इनकी बात करें तो प्रेम संबंध में आज का दिन कुछ अच्छा नहीं कहा जा सकता है। आज दूरियां बढ़ सकती हैं, लेकिन चिंता ना करें, ये थोड़े समय के लिए ही होगा। आपकी तुनक मिजाजी या आपकी नकारात्मकता राह में अड़चने पैदा कर सकती है, राह में रोड़े अटका सकती है। तो ठंडे दिमाग से काम लेना है। कोई भी अगर चीज़ होती है तो ठंडे दिमाग से काम लेंगे, धैर्य से काम लेंगे, तब स्थितियां आपके लिए अनुकूल रहेंगी। अपने दोस्तों, अपने परिवार वालों के साथ अच्छा समय व्यतीत करेंगे। किसी भी व्यक्ति से, चाहे वो आपके परिवार का हो चाहे आपके बाहर का हो, फालतू की बहस में नहीं पड़ना है, क्योंकि वो जो बहस होगी वो आपको तनाव दे सकती है। तनाव के कारण आपका दिन बर्बाद हो सकता है। तो इन चीज़ों का थोड़ा सा आपको ध्यान रखना होगा। बाकी स्वास्थ्य संबंधी कुछ परेशानियां आपके लिए नहीं दिख रही हैं। स्वास्थ्य आपका अच्छा रहेगा, काफ़ी एनर्जेटिक रहेंगे और एनर्जेटिक होंगे तो अपने कामों पर भी ध्यान ज़्यादा दे पाएंगे। धन संपत्ति से जुड़े हुए मामले ज़रूर आज आपके लिए अच्छे रहेंगे। कुछ लोगों के लिए तो आज का दिन एक आशीर्वाद की तरह सिद्ध हो सकता है।
क्योंकि आज मंगला गौरी व्रत भी है, साथ में आज गणेश चतुर्थी, अंगारक चतुर्थी का दिन भी है। दोनों ही दिनों का एक दिन होना एक विशेष संयोग बना है। यानी माँ पार्वती की पूजा अर्चना तो होगी ही, साथ में भगवान गणेश की पूजा अर्चना भी होगी। दोनों का आशीर्वाद आपको एक साथ देखने को मिलेगा। अब इस दिन आपको क्या करना है? देखिए, जिन लोगों के विवाह में बाधाएं आ रही हैं, विवाह नहीं हो पा रहा है, अड़चने आ रही हैं, रिश्ता नहीं हो पाता है, उम्र आपकी बढ़ चुकी है, तीस से ज़्यादा हो चुकी है, तब भी रिश्ता नहीं हो पा रहा है, तो ये एक ऐसा व्रत है मंगला गौरी व्रत, जो कि सावन के मंगलवार को किया जाता है। तो इसका विशेष लाभ आपको मिल सकता है और ये भगवान गणेश की पूजा भी होगी इस दिन, तो बड़ा ही विशेष लाभदायक सिद्ध ये दिन आपके लिए हो सकता है। वैसे तो पूरा सावन का महीना ही बहुत शुभ होता है, लेकिन अगर हम एक दिन बात करें तो मंगला गौरी व्रत बहुत उत्तम होता है। इस दिन अखंड सौभाग्य के लिए भी ये व्रत किया जाता है, संकटी चतुर्थी और ये जो मंगला गौरी का व्रत है। तो आप इस दिन विधि विधान से पूजा अर्चना करें। इस दिन सूर्य उदय से पहले उठें और स्नान आदि करने के बाद स्वच्छ वस्त्र धारण करें। इसके बाद चौकी पर लाल कपड़ा बिछाकर माँ पार्वती, भगवान विष्णु, शिव यानी शिव परिवार की प्रतिमा को स्थापित करें। विधि विधान से माता पार्वती, भगवान गणेश की पूजा अर्चना करें। माँ पार्वती को सुहाग की चीज़ें ज़रूर चढ़ाएं और फिर वो सुहा सुहाग की चीज़ें किसी सुहागन महिला को आप दे दें। भगवान गणपति को दुर्वा, मोदक, लड्डू, इन सभी चीज़ों का भोग लगाएं। बहुत उत्तम समय रहेगा। और इस दिन एक ही बार अन्न ग्रहण करना है पूरे दिन में। उसके बाद भगवान शिव की आराधना करनी है। पूरा दिन माँ पार्वती, भगवान विष्णु, भगवान शिव का आपको ध्यान करना है। ये दिन आपके लिए बेहद सिद्ध दिन साबित हो सकता है, बहुत सी परेशानियों का अंत कर सकता है। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।